दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बिहार की टॉप बड़ी निउस को देखेंगे दोस्तो बिडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो के एक प्यारा लाइक जरूर कर दे साथ ही हमें नेचे कॉमेंट करके जरूर बताई कि अब यहार के केस जिले में रहते हैं तो चले सुरवात करते हैं आज की पाहली और बड़ी ख़बर से बड़ी खर में देखे बिहार के तेने जिलो को सार प्रदसन ओवरॉल खगड़िया टॉप तो सिख्चा में सिख्पुरा और पूर्णिया ने मारी माजी जिया देखे आका आंची जीलों में बिहार के तेनी जीलों खगड़िया की साथ साथ सिख पुरा पूर्णिया ने सांदार प्रदसन किया है जहाँ खगड़िया ने ओवरॉल पुरदेश में सबसे सांदार काम किया है वही अन्य जीलों ने सिक्षा और स्वास्त के छेतर में सांदार प्रदसन किया है इनके कारियों को केंदर सरकार ने भी सहारा है आप इने प्रोस्किर्ट किया जाएगा सिक्षा के सेद्र के पडोसी जारकन के तिनी जीलो ने भी अच्छा काम किया है इस केटेगरी में गिरिडी को तिसरे इस्तान जबकि बुकारों को चोता इस्ता मिला है आपको बता दे के हाल हमें निती आयोग द्वारा देस भर की जिलो की जनुवरी 2023 की चेंपियन और चेज की डेल्टा रेंकिंग जारे की गई है इसमें बिहार के आकांचे जिलो का जल्वा रहा है देस में ऑवरॉल परफ़मेंस में खगड़िया जिला को पहला इसन म पहला है इसने तमाम सेक्टरों में बेहतर कार किया है बाड़े खर में देके ऑल-लाइन आवेदन देकर अब दस दिन में करा सकते हैं जमीन की मापी बस देने होंगे इतने रुप्य जारे के बिहार में जमीन की मापी की समय सिमाने धारित कर दी गई है आफलाइन या ओल-ल कराने की वबस्ता की गई है इससे आम लोगों को अपने जमीन के मापी के लिए अंचनल जाने की अनिवरता खतम हो गई है आपकी जानकारे के लिए बतादे कि अब घर बेटे किसान या रहत ऑल-लाइन आवेदन देकर जमीन की मापी कर पाएंगे साथ भूमे मापी के लगों हो गई है जानकारे के लिए बता दे कि नए वेबस्ता में सहरी और ग्रामीन छेत्रों के लिए मापी के अलग लग दर निधारित की गई है सहरी छेत्र यानि नगर पंचायत नगर परिसाद और नगर निगम के लिए प्रतिक खेसरा हजार रुपीय दर निधारित क गया है पईततकाल मापी के लिए इसके दुगना रासी देनी होगी अधिकर में देखे बिहार के ग्रामेन इलाकों में बनेंगे फायर बोद आग जनी रोकने के लिए मिलेगी कई स्विधाय जादे के बिहार में गर्मी बढ़ने के साथ आग लगने की घटनाई बढ़ जाती बिभांग ने पदर में कहा है कि फायर बोद की स्थामना के बाद ग्रामेन इलाकों के लोगों को रहत मिलेगी वाई सभी जीलों को रहत बचाव के लिए जागरुता वियार में चलाने के निर्देश दिया गिया है बाड़ी कर में देखे बिहार दिवास में बिहार के विकास के लिए नितियस कुमान ने मांगा सबका सहयोग बोले मिलकर रहेंगे तो आगे बढ़ेंगे जब के मुख्य मंत्रे ने तेस कुमा ने बिहार के विकास के लिए सब का सहयोग मांगा है उन्होंने कहा कि हम सब मिलकर रहेंगे तो आगे बढ़ेंगे उन्होंने तमाम राजनितिक पाड़ियों के नेताओं से आगरा किया कि पाड़िस से उपर उठ कर बिहार के विकास के हम सब को काम करना है बिहार दिवस के मौके पर पढ़ना के गांधी मैदान में आवेजी दराज के समारों को समुदित करते हुए मुख्य मंतरे ने कहा कि बिहार आगे बढ़ रहा है लेहिन देश की चाल से अभी बहुत पीछे है देश की प्रतिव एक्ति आए करीब डेड़ बिहार ने देश और दिन्या को बहुत कुछ दिया है बिहार धर्मों का उद्दम स्तल है यह बुद के ग्यान की भूमी है यह महावेर की जनम भूमी है यह गुरु गोविन सिंग की भी जनम स्तल है मुख्य मंतरे ने कहा कि बिहार सोफी संतों की भी जमीन है उन्होंने मने मेरी सरीप और बिहार सरीप का जिक्र करते वे कहा कि बिहार में हर धर्म और संप्रदाय के लिए हमें सजगा रहा है मैं आप सवी से कहना चाहता हूं कि आपस में मिल कर रही है सांति बनाई रखे कुछ लोग दंगा फसाद कराएंगे उनका तो काम ही वही है लेकिन हमें एक जूट रहना है बाड़ेकर में दिखे महांगई होने वाले है बिहार में बिजली जाने टिरिप में कितने फ़िजदे तक होगी बढ़ोत्री आधे के बिहार के बिजली Ọप भूग्ताओं को जटका लगने वाला गुरुवार को बिजली के नई दरुक का एलान किया जाएगा बिहार बिद्धोत बिनायमा का आयो के अधिकारिक सुत्रों की माने तो इस बार बिजली के दरुक को बढ़ाने का फैसला हो सकता है आयोक की और से नई दरुकों निधारन को लेकर सुनवाई पूरी कर ली गई है अब नई दरुक की घोसना होगी बताया जा रहा है कि इस बार बिजली के दामों में 40 फेजी तक बड़ोतरी हो सकती है बाड़ेखर में देखे 31 मार्च तक नहीं रहेगे कोई छुटी रहवार को भी खुले रहेंगे बैंक आरबियाय ने जारे किया ये आदेस जै आदेखे देश के सभी बैंगों के ब्रांच इस बार रहवार को भी ओपन रहेंगे इसको लेकर आर्बिया ने आदेस भी जारी कर दिया है इस आदेस में कहा गया कि देश के सभी बेंकों को ब्रांच फाइनेंसल एर खतम होने तक यानि 31 मार्च तक खुले रहेंगे इसके बाद दो दिन यानि एक और दो अपरिल को बेंकों में काम काज नहीं होगा दरसल आर्बिया ने कहा कि 31 मार्च को फाइनेंसल एर 2022-2023 खतम हो जाएगा सरकार से जुड़े सभी टांजेक्शन इस तारिक तक सिटल हो जाने चाहिए इसे में आर्बिया ने कहा कि नेशनल इलक्टोनिक फंड ट्रांसपर और रियल टाइम ग्रॉस सिटल्मेंट सिस्टम के जरी होने वाले टांजेक्शन 31 मार्च को रात बारे बज़े तक जारे रहेंगे हलाकि ग्राकों के लिए इस दिन बैंकों में कामकाज नहीं होगा लेकिन बैंक ब्रांच में चेक जमा हो सकेंगे साथ ही इस दिन ओलाइन बैंकिंग को भी खोला रखा जाएगा बाड़ीखर में दिखे बिहार दिवसकी देन्ए Mull नितिस ने दिया बड़ा तवफा इतने हजार पदों पर होगी सीक्षको की बहाली जाद के बिहार में अगर सीक्षक बहना चाहते तो आपके लिए अच्छी ख़बर है साथ हजार नई पदो पर सरकान ने सिक्षकों के नियुक्ति करने जारे यह बता दी कि सियम नितीस कुमार के अधिक्स्ता में हुई राज केबिनेट के बैठग में यह फैसला लिया गया है नितीज कमिनेट ने सिक्षकों की साथ अजार नई पदों कि इस रिजन केलिए मंजूरी दे दी है इनी सिक्षकों केलिए विस्यस बच्चो याने दिव्याइंगों को पड़ाने केलिए बहाली करनी है सिक्ष बिभाग जल्दी इसके नियुकती के लिए आगे की करवाई करेगी वाई बाड़ी कार में देखे स्वास्त बिभाग में डेड़े लाक स्याद एक पदो पर होगी बहाले इन्हें जीलों में खुलेंगे मेडिकल कोलेज तेजस्वी यदव के ऐलान जाद के बिहार में स्वास्त सुविदा में सुधार को लेकर राज के स्वास्त मंतरी सा उपमुख मंतरी तेजस्वी यदव काफी तत पर दिख रहे हैं अब इसी के ताहत उन्होंने बिहार बिभाग या बजट भासन में बड़ा एलान कर दिया है उन्होंने कहा कि राज के अंदर सुपूल, मुंगेर और गोपाल गंज में नए मेडिकल कोलेज खुले जाएंगे इसके साथ स्वास्त बिभांग में बंपर भरते होगी सदन में बोलती भी उपमुए के मंतर तेजसुय अदम ने कहा कि अब बिहार के जिलों में ही लोगों को बेहतर स्वास्त स्विधा मिलेगी जिससे अब उन्हें बेहतर इलाज के लिए पढ़ना नहीं आना पड़ेगा राज के उपमुए के मंतर तेजसुय अदम ने कहा कि स्वास्त बिभांग में जल्दी एक लाग साथ हजार नए न्यूक्तिया होगी साथ ही आठ हजार पदस्रीजित के गए हैं इसके लवा आसा कर्मी के मांदे बढ़ने को लेकर भी विचार किया जा रहा है बाड़े कर में देखे बिहार में मौसम ने फिर बदली करवड चार डिगरी तक बढ़ता पमान जाने कैसा रहेगा आज का मौसम जादे कि बिहार में मौसम ने एक बार फिर से करवड बदली है प्रदेस के उचतम तापमान में एक बार फिर से बढ़तरी सुरू हो गई है अगले चार दिन इस से बिर्दी होते रहेगी मंगलवार तक प्रदेस का उचतम तापमान 30 डिग्री सेलसेस से काफी कम था मुदवार को यह 30 डिग्री सेलसेस के पार कर गया है हाला कि तापमान अभी भी सामाने से नीचे है इससे किसानों की ड्राहत की बात है अगले चार दिनों तक मौसम एकदम सुस्क रहेगा ओला विष्टी की सम्हावना बिल्कुल भी नहीं है बाड़ी खर में देखे बिहार के सिक्चकों को दूसरे लोगडाउन के आवदी का मिलेगा मेहनत आना सिक्चा बिवाग ने जारे किया रहा से जादिके बिहार में उत्र क्रामेत उचवी दलों में पढ़ा रहे 4050 अधिती सिक्चकों को दूसरे लोगडाउन अवदी के प्रस्रामिक का बुगतान किया जाएगा इन अधिती सिक्चकों को 22.75 रुपे का बुगतान किया जाना है सिक्चा बिवाग ने करेब डेड़ साल बाद अब जाकर उनके प्रस्रामिक बुगतान के लिए रासे स्विक्रत की है सिक्चा बिवाग से मिल्यादीकारी जानकारी के मताबिक 4,000 सद्रेक इन अधिती सिक्चकों को गविड-19 के दूसरे लोगडाउन के अवदी 1 अप्रेल 2021 से 11 जुलाई 2021 तक प्रस्रामिक का बुगतान किया जाना है इस सब्दी के परिस रामी के बुगतान के लिए सिक्षकूक ने उच नियालाई पाटना में याची का दखिल की थी इस संदम में 12 जनवरी को एक निया आदेश से पारित किया गया था इसमें बुगतान का आदेश दिया गया था आगली खबर में देखे बिहार में 4 फीज़ी बढ़ेगी नियूंतम मेदोरी 3 करोड मेदोरो को होगा लाब जानि अब कितने मिलेगी दिहारी जादे के बिहार में नियूंतम मेदोरी दर में 4 फीज़ी की व्रेदी होगी इससे बिहर के कामगारों को 15-23 रुपे रोजाना का लाब होगा स्रम संसादन विबाग में नून तब मैज़ोरी दर तई करने की कावायाद जोरो पर है नई दर आगा में एक अप्रिल से लगो होगा जिसका लाब 3 करोड कामगारों को होगा आपको बता दे कि सामाइन कारिके नियाजनों में काम करने वाले अकुसल स्रेनी के मैज़ोरों को अभी 333 रुपे रोजाना मिल रहे हैं इसमें 15 रुपे की विर्दी होगी जबकि अतिकुसल स्रमिकों को 277 रुपे रोजाना में 30 रुपे की विर्दी होगी गौर तलबे की एक साल में दो बार नियूंतम मैज़ूरी ताई होती है इसके तहट एक अप्रेल वा एक अक्टूबर से हर साल नियूंतम मैज़ूरी ताई होती है विभाग ने कहा है कि नियूंतम मैज़ूरी ताई करने की पिज़े सरकार की सोच के लोगों को इस रासी से कम पैसा नहीं मिले अगर कोई नियोजक इस रासी से कम पैसे में काम कर वा था तो समोनदेद वेक्दि प्रकंड के स्राम परवरतन पदादिकारिया पढ़ना में नियोजी दभवन में आविश्टे दस्राम सनसाधन मुक्याले में आवेदन दे सकते हैं गनित और विग्यान में तेज होंगे बिहार के सरकारी स्कूल के बच्चे IIT पढ़ना में सिख्चको को मिलेगी ट्रेनिंग जा देखे बिहार के सरकारी स्कूलों के बच्चे को गनितव विगान में मेगावी बनाने के लिए IIT पढ़ना ट्रेनिंग देगा IIT पढ़ना सबसे पहले गनितव विगान के सिक्षकों को ट्रेनिंग देगा ट्रेनिंग अलग लग चर्णों में संपन होगा इसके बाद IIT पढ़ना विभीन टेलेंड सर्च एक जाम पिग्यान परदसनी ओलम्पियाड में बेहतर परदसन करने वाली स्टूडिन को प्रस्चित करेगा ताकि बच्चे साइंस के प्रतिसुरों से ही अपने रुच्ची बनाए रखे इसके राज सरकार आयाइटी पढ़ना को फंड मुहाया कराएगा इसके तयारी पूरी कर ली गई है अप्रेल में रोड मैप तयार कर लिया जाएगा बिहार में इन महिलाओं को पुलिस भरती के हाइट में मिलेगी छूड़ जानि एक सुसाड़ सेंटिमिडर की जगह क्या होगी नूनतम उच्चाई बिहार पुलिस अवर सेवा आयो के तहद पुलिस अवर निरक्षक दारोगा और प्राक्च अवर निरक्षक के नियुकती में अनुसुच जाती अनुसुच जाती और अतंद पिछड़े वर्ग की महिलाओं को उचाई में छूट मिलेगी मुझे मंतर नितिस कुमार निस्व मौर को विदान सबा में इसकी घोसना की है उन्होंने कहा कि अनुसुच जाती जन जाती वह अतंद पिछड़ा वर्ग की महिलाओं में निरधारीत एक सो पचपन सेंटिमेटर नियुनतम उचाई की सिमा पर तो सरकार ततकाल गोर करेगी बाजबा के नंद की सोर यादाव ने सरकार से पूचा था कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयो के मुई की परिछा में उत्रेन अभी अर्थिव के लिए सारेडिक दश्टा परिछा में समाइन वर्ग पिछड़ा वर्ग के लिए नियुनतम उचाई 165 सेंटिमेटर था था अब यर्थि उखले नियुनतम उचाई 155 सेंटिमेटर निदारित की गई है यादव का कहना था कि समाइन वर्ग के महिलाओं को 10 सेंटिमेटर रुचाई के छूट पुरुसों के तुलना में दी गई है तो से एश्टी वा एबिसी के महिलाओं को उनके वर्ग के पुरुस देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें